नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल प्रणव कृषि केंद्र में स्वागत करता हूं। तो मैं आज आ चुका हूं इस खेत में और इस खेत में देखिए धान पूरा कट चुका है। इस खेत में हाथों से धान काटा गया है और धान काटने के बाद इस खेत को ऐसे ही छोड़ दिया गया है। देखिए इस खेत में कितने परिमाण में अपशिष्ट, धान का अपशिष्ट बचा है। ये देखिए, इसको धान का अपशिष्ट बोलते हैं या पैरा भी बोल सकते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं। और इस मेर में देखिए कितने परिमाण में घास है। तो हम लोग अगर धान काटने के बाद ऐसे ही अपने खेत को छोड़ देते हैं तो हम बहुत ही बड़ा गलती करते हैं, क्योंकि ये जो धान के अपशिष्ट में बहुत ही हानिकारक कीट रहता है या फंगस जनित कीट रहता है, जो कि हम लोग अगर ऐसे छोड़ देते हैं वो उसी अपशिष्ट में जिंदा रहता है और जब हम दूसरे फसल लगाते हैं तो उस फसल में एक्टिव होकर वो फंगस उस फसल में अटैक कर देता है, जिससे हमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। सिर्फ उस अपशिष्ट में नहीं बल्कि ये जो मेड़ों में आप घास दिख रहे हो, इस घासों में भी फंगस जनित जो कीट है, जो सूक्ष्म कीट है, वो क्या है, जिंदा रहता है और सालों सालों जिंदा रह सकता है। इसलिए अगर आप धान काटे हो, चाहे आप हाथ से धान काटे या चाहे हार्वेस्टर से धान काटे, धान के अपशिष्ट को आप अपने खेतों में सड़ा दीजिए और साथ ही साथ मेड़ को भी साफ सुथरा करके रखिए, नहीं तो मेड़ के घास में भी वह हानिकारक फंगस जनित कीट या फंगस जनित सूक्ष्म कीट वो रह जाता है और जब हम दूसरे फसल लगाते हैं तो उस फसल में एक्टिव होके अटैक कर देता है, जिससे हमें बहुत ही बड़ा नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप धान काटे हो तो धान काटने के बाद इस अपशिष्ट को अपने खेत में सड़ा दीजिए। इस अगर आप अपने खेत में इस अपशिष्ट धान काटने के बाद धान का जो अपशिष्ट को अगर सड़ा देते हो तो आपके ज़मीन के उर्वरक क्षमता में वृद्धि हो, होगी, बहुत ही फायदा आगे जाके मिलने वाला है। और साथ ही साथ आप अगर इसे ज़मीन में सड़ाना नहीं चाहते हो तो इसे आप अपने पशु के चारे के रूप में भी यूज कर सकते हो, जिससे भी आपको अपने पशु के लिए अलग से चारा खरीदना नहीं पड़ेगा। और साथ ही साथ अगर आप इस मेड़ को भी अच्छे से क्लीन करके साफ करके रखते हो तो मेड़ के जो घास है, इस घास में रहने वाले हानिकारक सूक्ष्म फंगस जनित कीट भी नष्ट हो जाता है या चला जाता है, जिससे आपके फसल में चाहे आप कुछ महीने बाद फसल लगाए या चाहे एक साल बाद फसल लगाए, उस फसल में फंगस जनित रोग देखने को नहीं मिलता है या नहीं मिलेगा। तो धान काटने के बाद आप अपने धान के अपशिष्ट को और धान के खेत के मेड़ों को ज़रूर साफ करके रखिए। इस काम को हम किसान भाइयों को करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम किसान भाई इस काम को करते हैं तो हमारे अगले फसल में बहुत सी बीमारी नहीं लगती है। तो धान काटने के बाद चाहे आप हाथों से धान काटे या चाहे हार्वेस्टर से धान काटे, धान काटने के बाद इस काम को ज़रूर कीजिए। तो ऐसी ही खेती संबंधित जानकारी के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, मैं जब भी फसल संबंधित कोई भी नया वीडियो लाऊंगा उसका नोटिफिकेशन सीधा आपके पास आ सके। धन्यवाद।